अगर कोई कि Bay from Thompsonislame जानल तो आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ विविडिफुल हेंगिंग प्लांटे आप उसे हेंगिंग प्लांट के तरह यूज़ कर किसी भी आप नीचे उसे जमीन में लगा सकते हो या फिर किसी भी तरह से आप सजा सकते हो जिसका नाम है स्पाइडर प्लांट जैसे के आप देख रहे हो मेरे पास बहुत इसकी ज्यादा मैंने कटिंग से ग्रो किया है और यह जो गमला है इतना बड़ा हुआ हुआ यह भी से लेके अब मदर बन चुका है और इसकी बहुत अच्छे सी जो है इसमें बेबी आने लगे है यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें से एक दंडी निकलती है और उसमें छोटे-छोटे स्पाइडर प्लांट उसमें ग्रो हो जाते है तो अभी यह सिट्वेशन है कि यहाँ इसके खुद के स्पाइडर प्लांट हो रहे है तो इसके लिए जो भी हमें जरूरत होगी आज हम इस वीडियो में देखने वाले है अगर आप इस चैनल पर नए हो और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक्शूर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलो स्टार्ट करते है आज का वीडियो तो आज हम देखने वाले कि स्पाइडर प्लांट के लिए कैसी जगा चाहिए कैसी मिठी चाहिए कैसा गंबला चाहिए और इसके क्यार हम किस तरह से कर सकते यह सब हम देखने वाले है तो इसी जो आपको वही सभी दिखाने वा बहुत ही जादा एजी तो ग्रो होता है आपको छोटी सी कटिंग उसकी मिल जाए जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर एक छोटी से मैं ने पानी में डाल दिया था और इसके देखो बहुत ही अच्छी तरह से इसके रूट्स आ चुके हैं तो जब इसके इस तरह से रूट्स बड़ी हो जाए तो ग्रो होने में बहुत आसानी हो जाती है तो इस तरह से मैंने इसे पान में पहले 8-10 दिन के लिए ग्रो कर ले आता ता तीन-चार दिन बाद आपको इसका पान चेंज करना है और अभी जो भी इसकी जो एलो लीफ है मैं यहां से वह सभी हटा दूंगी से मिट्टी में ट्रांसपर कर दूंगे तो जो स्पाइडल प्लान होता है वो हमें जो होता है उसे धूप जादा पसंद नहीं सुबह की एक दो घंटे की दूप यह जहल सकता है उससे जादा दूप अगर इसे मिलती है तो इसकी जो पत्या है उनकी टीप ब्राउन होने ल तो आप देख सकते हैं बहुत ही छोटा सा गंबला में यहां पर लिया है क्योंकि मेरे पार्स अभी हैंगिंग बास्केट या फिर बड़ा गंबला अवेलेबल नहीं है और कटिंग तो है कटिंग हम ज्यादा दिन भी पानी में ग्रोश कर सकते हैं लेकिन इसके लीफ जो थी वह एलो हो रही थी इसलिए मैं इसे ट्रांसफर कर रही हूँ और मैं इसे मेंने मिट्टी इस तरह से तयार किये कि 50% में यहाप गार्डन सौइल और 50% मैंने को को पी यूज की है और इतना ही गंगला है अपके पास तो आप एक मुट्टी खाद इसमें यूज कर सकते हो यह सभी मेरा मिच्चर पहले से तयार था और जो स्पार्डल प् अगर आप नरसेव से भी यह फ्लान्ट खरित के लाते हो और विसमें चिकनी मिट्टी में ग्रोव हो रहा है तो आपको मेक स्वेट करके वह मिट्टी आपको रिप्ट करना पड़ेगा तो यह तो हो गई मिट्टी की बाद आप सभी समझ चुके होंगे और अगर इसकी तो आपको जादा इसमें कोई भी फट्रिलाइजर देनी की जरूरत नहीं है अगर आप चाहते हो तो एक मेहने के बाद आप आप अनिंफिल फट्रिलाइजर राइस वाटर या फिर जो हमारा औरेंज फिल फट्रिलाइजर होता है वह भी आप दे सकते हो और अगर यहाप पा प्लांट वह दीरे घर जाएगा इसके लिए पानी हमेशा इसकी मिट्टी जो टॉप लेह उसको उंगली से चेक करके ही फिर इसमें पानी दे और इसे कभी भी जादा दूप में ना रखे अच्छे से ब्राइट लाइट में रखे और देखना आपका यह प्लांट बहुत करना चाहते हो और आप बिगिनर्स हो तो यह प्लांट आपके लिए बहुत ही अच्छा है बहुत शुब माना जाता है तो इसके लिए आप इसे नरसरी से भी ला सकते हो या फिर कटिंग से आपके दोस्तों से पड़ोसी से मांग सकते हो और इस प्लांट को अगर एक बार तो इसके मुल्टिपल आप बना सकते हो डिवाइड करके भी अगर बड़ा हो जाए तो उसको डिवाइड करके भी आप इसे बढ़ा सकते हो तरह का था आजका ये वीडियो उम्मीद करती हूं में कि आपको मेरी इंफॉर्मेशन इंफोर्मेटिव लगी होगी और आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजे गाइडनिंग करते रहिए चानल पर अगर आप नए है तो चानल को सब्सक्राइब के बिना बिल्कूल मज जाना क्योंकि ऐसे वीडियो के साथ तब तक अपना ख्याल रखिए गाइडनिंग करते रहिए टेक केर एंड बाई